तो यहां पर विजन आई से करेंट अफिर की सीरिज को पॉंटनिव करते हुए जो कि जैनुवरी 2021 की है हम आयर का टॉपिक फिर से लेकर आए हैं यह इसका पार्ट 2 हम कवर कर रहे हैं पार्ट 1 हमने कवर करके प्लेडिस के अंदर डाल दिया है प्लीज आप जाए और प्लेडिस करेंगे इसमें की पहला टॉपिक रहेगा रोल ओफ इंडियन डायस्पुरा इंडिया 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 इसको समझते हैं रिसेंटली क्या हुआ है बच्चों 16 प्रवर्शी भारतिय दिवर्स कन्वेंशन हुआ है वर्चुली न्यू दिल्ली में हुआ है और दिल से लगां है कि आथम नर्भर भारत एक सब देख रहे हैं आज कर और हम इसमें सफ़र होने के लिए बहुत ही जरूरी है कि इसके लिए कदम उठाते रहें तो यह है इसका कुछ थीम, बहुत ही खुबसूरत थीम, दिल से लगा के बात करिए, तो मज़़ा ही आ जाएगा, अब कुछ बात करेंगे, इंडियन डायस्पुरा के बारे में, तो बैदे को जिनको डायस्पुरा का म जो है, यह जादा तर यूस करा जाता है, तो इंक्लूट नॉन रेजिजिजिट इंडियस, जो यहां पे नहीं रहते हैं, बट इंडियन होते हैं, बाहर कंट्री में रहते हैं, ठीक है, या फिर परसंस ऑफ इंडियन ओरीजन, जो कि सब कुछ हमने पढ़ा होगा, आपने इंडियन कॉल्टी पढ़ी होगी अगर, तो उसके अंदर सब कुछ समझाया गया है, शीजिजिजिप सारे चैप्टर में भी समझाया गया है, तो परसंस ऑफ इंडियन ओर साथ इसाथ ओवर सीजिजन ओफ इंडिया, तो इजह ओस्याइए बोलते हैं, ठीक है, इसमें कि जो परसंस ऑफ इंडियन ओरिजन हैं, और ये OCI मतलब Overseas citizens of India, OCI cardholders हैं, इनको एक कैटेगरी में 2015 में मर्च कर दिया गया था, आपने सुना होगा, खबर रही होगी अगर तो आपको पता होगा, और अगर नई खबर रही हैं तो जानिये, 2015 में क्या हुआ था, कि जो OCI cardholders उनके साथ साथ आपकी PIOs, मतलब persons of Indian origin, इन दोनों को मर्च करके OCI ही बना दिया था, मतलब Overseas citizens of India, ठीक है, तो ये पुरा पुरा जो है डायसपुरा का term, इसलिए यूज़ करते हैं, और broadly बताएं आपको, तो for the Indian government, मतलब हमारी भारती सरकार के लिए, जो डायसपुरा है कि makenator? इसमें वह सारे लोग आते हैं वह अब अभी किया है इंडिया डाइस्पोरा का तो आपकी वर्ड माइग्रेशन रिपोल्ट जो कि 2020 की है उसके हिसाब से अगर देखें तो इंडिया लीडिंग कंट्री है और इंटर्नाशन माइगरेंट्स यह 2019 में लीडिंग कंट्री रही है और इसमें कह रहे हैं कि 17.5 मिलिय के अंदर वह 79 बिलियन डॉलर थे लार्जेस थे वर्ड के अंदर मतलब बाहर हमारे लोग रहते हैं इंडिया में भेशते हैं पैसा अपने घरवालों को भेशते हैं इदर उधर भेशते हैं तो यह अब हमने जान स्नाट इम नीउस का मपढ़ रहे थे अब हमने ये बढ़ यह दो सालों में एक बात मनाया जाता है ताकि हम जो overseas Indian community है जो हमारे देश से बाहर रहती है अलग-अलग country में हम उनके साथ जो है interact कर सके engage कर सके और वो जो है हमारी सरकार के साथ engage कर सके और एक बार अपनी जो जड़े हैं उनसे एक बार को reconnect कर सके कैसे भी है अब उनको भी ऐसास दिलाना पड़ेगा अभी फला फला country में रहते हैं हमारे इंडिया के सरकार अगर मा लीजे इनसे कभी बात ही ना करें इनको कोई तवज्जों ना दे तो इक तरीके से भूल जाएंगे दीमे दीमे अपने घरवालों को भी इपने पास बला ल से तो यह सब अगर याद रहता रहता है तो इंसान अपने जड़ों से जुड़ा रहता है यह कभ होता है प्रवर्ण से यह आपका 9th of January को हुआ और यह इस दिन 1915 में हुआ था महात्मा गांभी इंडिया वापस आयते साउथ अफ्रिका से और इन्होंने जो हमारे देश का जो यह आंदोलन था जो फ्रीडम स्ट्रगल था उसे यहां पर लीड किया था ठीक है तो इस वैसे यहां पर यह बनाया जाता है 9th of January को अच्छा यह PBD को कर्वेंशन हुआ यह प्रवर्थी वाला कर्वेंशन हुआ प्रवासी भारतिये दिवस वाला कर्वेंशन हुआ इस इसने सेलेट करा जो बड़े-बड़े इंडियन डास्परा मेंबर से एमिनेंट हैं जाने बाने हैं उनको यहां पर अवाल दिया गया इस प्रवासी भारतिये सम्मान अवार्ट्स के अंदर तो इससे थोड़ी इज़त वागरा भी दिए गए तो और ददा हमारा नाम जाता है जो दिया जाता है NRI को ठीक है NRI को या फिर POIs को मतलब Persons of Indian Origin को या आपके जो है पी आई-ई-ओ है यहां पर गरत दिखा हुआ पी आई-ओ बोलते है Persons of Indian Origin और उसके बाद organization के institution को जो establish और run करी गई है किसी NRI या पिर PIO के द्वारा उसके बाद इन्होंने ऐसी PIO के द्वारा run करी गई है और इसने काफी अच्छा contribution दिया है इंडिया को समझने में abroad ठीक है और इंडिया की जो भी causes concern है ने समझा है tangible तरीके से मतलब अच्छी तरीके से समझ के जान के चूख के committee work जो भी abroad में उने किया है welfare किया है local Indian community को जो कुछ भी है अगर कहीं foreign country में ने शुरू कर दिया है और हमारे देश का यहा पहला रहा है तो वहीयर देश की बारे में बता रहा है बता रहा है तो यह तो फिर ऐसी organization हो या फिर ऐसा institution हो या फिर कोई person of Indian origin हो तो मतलब ऐसे कोई बी इनसान है तो इसको दी जाए गा ये and a world समझ गए काफी अच्छा high a smaller a अब बात करेंगे जिए कि क्या रोल प्लेग कर सकता है इन्डियन करanca हमारे इंडिया फिर इनट्ञ और इन अन्हें करें तो GleP,laR sign, př. अगर उसका यूज करा जाएगा इंडिया प्रोड़क्ट का ऐसे ओवर्सीस इंडियां के दौरा तो इससे क्या होगा कि इंडिया की प्रोड़क्ट जो बनाए गए हैं इसमें पूरे वर्ड में इन पे कॉन्पिडेंस जाधा मजबूत होता जाएगा Ngamala जे कुम नothdebulle तो आव ईससे की गजए ऑग वर्लोग का तप ऊंदर तो हमारे लोग रह रह रहे थे उन्होंने dong इंडिया वारे प्रोड़ट को यूज करना शुरू करना है, instead of those products भोग है जो है made in USA, तो इसके सिपार हम यहाँ जो वहाँ लोग रह रहे थें, उन्होंने Make in India प्रोड़ट को यूज करा, और इससे क्या होगा कि वहाँ के लोगों में हमारी कि हमारी इंडिया के लिए काफी confidence बढ़ेगा हमारी बीजिम में आ रही हैंगे अच्छे से अच्छा प्रोड़ेट प्रोड़ेट करें ठीक है उसके साथ इससे क्या होगा इंट्रेस्ट इंडिया के अंदर भी आएगा इंडिया के वैल्यूस के अंदर आएगा और इससे और लोग जो है लिएकेडमिक, सोशल सर्वेस, मेडिसन, बिजनेस, आइटी वग्यारा में काफी चीज़े बढ़ रहे हैं काफी लोग बढ़ रहे हैं और इससे विज़े से डायलोग्स और डिसकुशन के मादग हम से हम जो जो जाना पना इंडियान डाइस्पूरा है यह यह सब्सें क्该मारे को हमारे कर सकता है कांट्री केंडेवर को अब क्या हमा Likewise को अब फिर्सकार के कंट्री रिसेर्च अड़िवर्मेंट में तो-ससे हमारे कों heा स्बनेंट कर अवर रहे हैं यह को हम लोगों को मजबूत कर सकता है इन सब चीजीज हैए ञेजन यहां मार्के तो यहां की मार्केट की भी अच्छी खासी नॉलेज हो गई, समझ रहे, तो इसकी अच्छी खासी नॉलेज होने की विज़े से क्या होगा, कि इंडियन डायसपुरा अब यूनीक इंसाइट दे देगा, इंडियो कंस्यूमर बहेवर, वो बताएगा, कि यहां का जो कंस्यू समझ के इस बात को बहुत ही समझां के मैंने बताने की कोशिश करी है, अब देखे, COVID-19 पेंडियों के टाइम पे, इंडियन डायसपुरा काफी अच्छे से, हेल्थ केर सिस्टम में इंगेश था, बहुत सारी ऐसी पॉरिन कंट्री में, और यह सारे हेल्थ केर स्पेशलिस् अगे आने वाले फ्यूचर में झेल सकें, तो यह एक फाइदा है, उसके बाद क्या कर सकता है, इंडियन डायसपुरा, रेमिटेंस एड इन सोची एगनामिक डवलप्मेंट, अब भहिया देखो इस साफ बाद है, कि हमारा देश हो गया है, गरीब होता जा रहा है, अमीर ह ही है, अब इसमें क्या फाइदा कर सकता है, इंडियन डायसपुरा, भहिया उसने यहां पे पैसा बेज़ा अपने परिवारवार लोगों, तो हमारे हां की रेमिटेंस बढ़ी ना, पैसा हमारे और बढ़ा, अब यहां पर जो खर्चा कर रहे है, वो तो यहां पर खर्चा है, तो इससे क्या होगा, कि यहां की लोग पैसा खर्चा करेंगे, इनके consumption behavior में changes आएंगे, तो इससे बहुत सारी families इंडिया की है, वो क्या करेंगी, सोचेंगी कि आओ बच्चों को अपने पढ़ा ले, education दे, skill development दे, ताकि वो और अच्छा हमें कमा के दें, तो इससे क्या आएगा, जो पैसा होगा, तो लोग इस तरफ ही जाने शुरू करेंगे, फिर क्या फाइदा हो सकता है, entrepreneurship यहां पर बढ़ सकती, देखिए, यहां पर जो इंडियन डाइस पुरा है, यह transnational entrepreneurship को बढ़ा सकता है, कैसे entrepreneur को support करके, small business को support करके, इंडिया के अंदर, और कैसे support करो सकता है, secure investment flows, अभी से देखिए, इंडियन डाइस पुरा क्या कर सकता है, काफी अच्छे से inform होते हैं, इंडिया की market conditions के बारे में इनको पता होता है, और domestic labor and economic policies, जो है, दीमे-दीमे, इनके बारे में इनको पता होता है, और यह सब क्या होता है, जादा, इनके पास अच्छ की realistic expectation होती है, time frames की, कि कितने time में हमें project को complete करना है, या फिर कितना हम invest करेंगे, तो कितने time में return मिलेगा, ठीक है, capital info, जो कि green field और brown field firms में आते हैं, यह help करते हैं, expand करने में हमारा manufacturing इंडिया के अंदर, यह कुछ फाइदा है, आपका investment अगेरा अच्छे से flow हो सकती है, investment फसे की नहीं, investment जो है, किसी का पैसा पैसा नहीं फसेगा, time से, जो investment किया है, उस पर profit चाथ वापिस आ जाएगा, फिर किया भी profit हो सकता है, डाइस्पुरा, डिप्लोमेसी, देखिए, इंडियान डाइस्पुरा काफी जादा financial औ पॉलिटिकल अफिनस पाता है, abroad में, तो यह अ सरकार जो है, वो भी इनको चाहा रही है, तो भाईया देखो, यह क्या करते है, ऐसा कुछ करेंगे, कि जिससे यहाँ पे ऐसा alliance बने कि हमारी इंडिया की सरकार के साथ भी बने, ठीक है, कि यह frequent visits भी होने लग जाएं, दोनों के बीच में, conferences भी हो, government level पे, industries में, इससे क्या ह करके होगा, कि हम यह लोग बिच का काम कर सकते हैं, दो लोगों को जोडने में है,ने, बिचौलीया का काम क्या लीज़ेजे, बिच भी बन जाएं, यहाँ लोगों को जोडने का काम कर लेजे, उसके साथ, mediation by mediator, अनुम्च भाई ऐस्वेटर बन सकते हैं, उसके बाद पैस तुर यहां सासर भी इसका भी फ्रेंड है अब ये इसके से घर में रहता है एक फ्लैट लॉस्ट में लॉइब करें ये तो बहुत अच्छा है। डासपुरा भी हमारे लिए कंशनस हैं। ऐसा नहीं है सिर्क खुशियों के साथ कुछ गम भी होते हैं और पहला यह regulatory hurdles ऐसे कि इतने खतनाक norms अगर आपको किसी अनराय वगएर को नई firm यहाँ पर इस्टाप्रिश करनी है तो इससे काफी complex से norms है उसके साथ foreign direct investment जो FDI limit वगएर लगाई गए यह दिक्कत है ठीके इससे क सकता और इसलिए investment यहाँ पर सही से लग नहीं पाती है तो उसी दिक्कत है कि limited scope of interaction ज्यादतर जो आपके outreach है ज्यादतर जो है वह focus करते हैं Indian diaspora जो कि आपका developed country का हम ज्यादतर ऐसे Indian diaspora पर ध्यान देते हैं यह developed country के हैं ऐसे पी USA में जो लोग रहते हैं UK में जो रहते हैं उन उन पर ध्यान दें जो लोग हमारे South Africa में रहते हैं South East Asia Asian nation वगरा में रहते हैं तो अगर हम इन पर दें तो जादा हमें मिलेगा को कि इनके पास अभी बहुत सारा ऐसा unexplored resource है जो हमने नहीं कर रहा है लेकिन हम उधर की तरफ जा रहे हैं तो यह एक डिक्कत है क्या आगे ब प्रवर्सी रिष्टा पोर्टल लेकर आई है और यह क्यों इस्टाइबलिश करा गया है ताकि हम अच्छे से कम्यूनिकेट कर सकें प्रवसी भारतिया के साथ में ठीक है तो क्या नाम है इसका Global प्रवसी रिष्टा पोर्टल दूसरा क्या सरकार ने किया है वैश्विक भा नाम हे पारताईज और नॉलेज है पुरे गलोबल इंडियन रिसरचर्श कि रिष्टा है तो हम यहां पर यहां पर यूस करेंगे फाइदा उताएंगे तो इस नेगेटिव सेंस में पॉसिति पर आकि जो भी इंडियान जो भी हमेर्जिंग चैलेंजजמק है उसे हम सॉल कैसे Indian overseas और रेसिड्डैनल अकी इस साइंटिस को एक साथ लाकर अब इस क्या है इसका मतलब क्या होता है समझे आपे इसे को हमारे Alaska की जो आपinson k principles जो हमारे इसे बाहर रहते हैं jaką ए में longtime कि हमारा रहते हैं इंडियां ण के का है उन पुरे वर्ड की नॉलेज और एक इंडिया की नॉलेज डिफरेंस आएगा, पुरे वर्ड में जितना है जितने जहां जहां से पढ़ा है वो सब हमारे लिए नॉलेज उनकी काम आएगा, उसके देख फाइदा हो सकता है, sorry, फाइदा क्या हो सकता है, इसके जो आप मैंने पर इंडिया के अंदर सबस्ट शूच सरकार नहीं खरा है, उसके बात करेंगे, नो इंडिया प्रोग्राम के बारे में, बारतनी नो इंडिया प्रोग्राम के बारे में क्या है? था कि हम awareness different different facets of life के इंडिया के अंदर जो भी है उसके बारे में पुरे वर्ल में अपने डाइसपुरा को ये awareness करेंगे इससे क्या होगा country जो है ने क्या face करा है कैसी progress करी है अलग-अलग field में ये सब हम यहां पे बताएंगे तो इससे क्या होगा कि हमारे देश के प्रती जो ल प्रवर्सी कोशल विकास योजना यह एक skill development scheme है जो कि Ministry of External Affairs की यहां रखिएगा Ministry of External Affairs की है एम यह है कि हम यहां पर जो skill set करी गई है इसकिल जो set करी गई है potential immigrant workers की देखिए immigrant और immigrant का difference समझेगा जहां पर इयाँ होता है तो यहां पर समझेगा immigrant का मतलब होता है जब बाहर से कोई हमारे आता है ठीक है जो हमारे है काम करने आजाए बाग के आजा कुछ भी कर ले देखिए लेकिन जब हमारे हैं से कोई बाहर ज इसकिल है उसे हम और तरीके से इन्हांस कर सकते हैं कुछ selected sectors में और job roles में इस तरीके से ताकि हम international standard को match करें ताकि यह लोग बाहर जाए और international कहीं पर भी किसी भी कंट्री में जॉब भी करें समझे ना employment को असानी से मिल जाएगा तो भईया हमें यहां पैसे भेजेंगे हमें आप फाइदा देंगे और आखरी में क्या दे सकता है फाइदा कि भाईया देखो फाइदा क्या है सर्कार ने एक और शी शुरू करी है वह यह community welfare funds तो यह भी सरकार ने शुरू करें है तो national level पर क्या किया गया है बच्चों इंडिया यहां पर ऐसे funds community welfare funds टाइप के वह है व को clear है यह सारे जो funds है यह अच्छा खासा emergency cases वगयरा में अगर कुछ है तो हमें काम आएगा और जो भी है rapid response देने के लिए काफी काम आएगा तो यह कुछ है बाते हैं उसके राक्री में way forward क्या यह बात कर लेते हैं तो इंडियान जो diaspora का रोल है हमारे development में हमें आत्म निर हमें क्या है investment opportunities कितना फाइदा मिल सकता है क्या निमल सकता है तो जो diaspora है उसको यहाँ पर educate करने के लिए यहाँ पर educate करने के लिए कि क्या investment opportunities इंडिया के अंदर कौन से ऐसे investment channels है इसके तिया आप investment कर सकते हो तो यह सब कुछ के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगी information campaign चलाएंग को इंडिया के इंडर जो भी है उसको इनफॉर्म कर सकें कैसे कर सकते हैं आप डिसकेशन आप रिजनल या सेक्टोरल ग्रूप बनवा लीजे एडवाइसर का तो आप इससे क्या होगा किसी डिसकेशन वगेरा हो जाएगा तीसरा क्या हो सकता है फोकसिंग और इंगेजिंग ग्रोइंग डिस्पूरा एंड इमर्जिन कंट्रीज देखे कुछ कंट्रीज आप डेवलप्ट कंट्रीज पर ध्यान दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन सिर्फ ध्यान मत दीजे कुछ कंट्रीज जैसे कि साओध अफ्रिका उसके साथ स इस पूरा है इसको आप इनेविल करो कि अपनी ऑपरेशन जो है अपना काम दाम जो है अपनी फर्म अपनी फर्म सोगेदा का इंडिया में फैलाएं तो इससे हमको यहां पर बहुत अच्छा फाइदा मिल सकता है फिर आता है साउथ एशिया इनर्जी सिक्योरिटी का डॉप अब यह न्यूज में क्यों रहा है पहले समझे देखिए एक हाई लेवेल ग्रूप यहां पर मदद करेगा एक अच्छा साउथ एशिया फोकस करता हुआ इनर्जी सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनाने में और इसका नाम क्या है सेज इसका फुल फॉर्म समझाती हूं आपको फुल फॉर्म कहता है कि साउथ एशिया ग्रूप फॉर इनर्जी तो यह है ऐसा हाई लेवल ग्रूप और इसको सेट अप करा गया है मिनिस्ट्री ऑफ एक्टेर्नल अफेर्स के दौरा तो इस वजह से यह रहा है नियूस में आगे कुछ बात इसके बारे में करेंगी कि आखिरकार यह सेज क्या है तो देखिए यह कंसौर्टियम मतलब एक कंसौर्टियम का मतलब होता है कई ग्रूप अफ कंपनी से एक साथ आती है और कुछ अपना जो भी परपस है उसे फूरा करने के लिए तो इसके बात समझ भाएंगे अब इसके अंदर कंसौर्टियम के अंदर कौन कौन होगा देखिए एक तो USAID होगा उसके साथ United States Department of Energy होगा उसके साथ तीन बड़ी-बड़ी लेबरेटरी इसे नाशनल लेविल की जो कि पहली है लॉरेंस बार्कले नाशनल लेबरेटरी दूसर देश क्या है तो बच्चे यह है कि देखिए रिसर्च वगेरा करेंगे पूरी तरीके से ऐसी रिसर्च और एनलेसिस जो होगी वह इनर्जी सेक्टर में जो भी अपॉर्चुन्टी से उसको फोकस करती होई होगी हमारे साउथ एशिया रीजन में उसके साथ यहां पे USAID के साथ जो है इकूप करके से लेंगे ना पार्टनर गोर्वर्मेंट है है इसमें क्या है कि इसमें विध क्रिटिकल इंफर्मेशन और ताकिश से क्या होगा कि यहां पे स्ट्रेजिक इंवेस्टमेंट और बढ़ेगा उसके साथ यह कॉन्ट्रब्यूट करेंगे टुवर्स जो हमारे गोल्स है एशिया इन्हांसिंग ग्रोफ एंड डवलप्मेंट थू इनर्जी के देखिया यह क्या है एशिया एज इसको बोलते हैं और यह एशिया एज जो है यह युनाइटेट स्टेट की सरकार का इनिशेटिव है यह सपोर्ट करने के लिए ग्रोफ जो कि सस्ने अब आप कहेंगे कि माम आखिरकार क्या जरूरत है जबाल चैफ इस इनर्जी कोप्रेशन केहारे तो बहुत जरूरत स्खेशन के जरुऑर्स जो है ईनर्जी केधिया और जो हमारे पास्यसोर्से आई इस साउथ ईस इस माचे पर करने को मिलता है कहीं पे इनर्जी जादा ह इनर्जी कम है तो यह इसे बड़ी बड़ी कंट्री में आपको बताना चाहती हूं हमारी इंडिया हो गई उसके साथ पाकिस्तान हो गई उसके साथ बांगलेश हो गई तो जारत तर जो शेयर है यहां इस रीजन का नाच्रल ग्यास का या कोल का वह हम इन दोगों किया पाया पाऊ बड़ी कंट्री होने के सापतर तुमैं यहां पॉपलिशन जादा है और दीमांड भी बहुत जादा है उसके अगरं हम दूसरी कंट्री की कुछ बात करें बूतान quick और नेपाल की बात करें शोटी शोटी कंट्रीश है इन पास क्या है इन पास regen है ऑख और पाने के तुरू जो इलेक्रिसिटी बनाया जाती है यहां पर उनके पास इतनी दिमांड नहीं है दिमांड से जाधा एक्सिस है उनके पास इन चीज होगा तो यह क्या कर सकते हैं यह कुछ इंटर रीजिन में यह इधर से उधर ट्रांसफर कर सकते है अपने इनर्जी को तो इनके फायदा है और जो अगल बगल वाली कंट्री को उसका भी फायदा है उसके आधे एक क्या कर सकते हैं economy को economy of scale को help कर सकते है energy procurement में ऐसे कैसे आपको बताती हूं कि जो रीजिनल इनर्जी ट्रांसफर होगा मतलब यह रीजिन से दूसरे जिजन में जो energy को ट्रांसफर करा जाएगा इससे क्या होगा इसे क्या होगा कि दूसरी country जिनको जरुवत है energy कि उनका जो है और फिर्क्योर कर पाएंगी उनके पास अच्छे resources आप पाएंगे बाहर से तो इंट्र हो चाहे इंट्र हो मतलब आपस में हो यह एक साथ दूसरी country में हो अगर यह एसा इनर्जी ट्रांसफर होगा तो काफी help करेगा ये economies of scale को साथे साथ देखा जाए तो भई हमारे पस काफी सारे options भी हो जाएंगे इनर्जी लेने के अब जो दे रहा है उसके बाले भी फाइदा है जो ले रहा है उसको भी काफी फाइदा है उसके बाद क्या बजा है एक ये भी है कि हमारे पस lack of access है clean energy का clean energy की थोड़ी सी कमी है region आप जानते हैं यहां पे बहुत बड़ी बड़ी population वाली countries है हमारी हो जाए हो जाए पाकिस्तान हो जाए इंडिया हो जाए बागला देश देख सकते हैं बहुत बड़ी population है और उसके साथ क्या है कि यहां पे clean form of energy बहुत कम देखने को मिलती है तो जो बड़ा ही section जो है एक population का पर्टिकुलरी जो गाहों में लोग रहते हैं उनके पास आप जानते हैं electricity की बहुत जादा कमी है ठीक है अब तो पहुंचा है लेकिन हर घर में बत्ती आज भी नहीं है ठीक है और यह पहले जो है जबाने में बायो मास्कुकिंग के थ्रू ज करते हैं सारी जो south asian countries है इनके पास अच्छा खासा important अगर हम कहने अच्छे खासे amount में potential है कि वह अप renewable power की तरफ shift कर सकती है जो भी क्या होता है खतम नहीं होने वाला clean energy तैसे solar energy हो गई आपकी wind energy हो गई biomass हो गई तो हमारे अच्छी खासी इनके पास इसारी countries के पास potential है कि हम इसकी तरफ यहां पे जो हो switch over कर सकते है बट जो management है intermediate supply का यह अच्छा हो सकता है तब जब यहां पे regional infrastructure अच्छे से connected हो तब ही आप इन सब चीजों का management अच्छे से कर सकते हो तो यह भी एक यहां पे जो है वो वज़ा है उसके बात आती है इंडिया इनर्जी कोपरेशन विद अधर साउथ एशन कंट्री अगरी जो हमारी हमार energy cooperation है हम किसके साथ यहां पर बना के चलते हैं तो यहां पर हमारा इंडिया का इनर्जी कोपरेशन है दूसरी कुछ South Asian countries के साथ वह आपको इसके अंदर बताना चाहूंगी मैं देखिए पहला तो आपका energy cooperation South Asia में होता है at a bilateral as well as regional level पे भी होता है ठीक है और bilateral पतल दो अगर इंडिया और दूसरी South Asian countries के बीच में होगा तो यह काफी जादा अच्छा होगा comparatively to regional उसके साथ समझ आ इंडिया का अगर हम South Asian countries को लेके बता है तो देखिए किस तरह से क्या हो रहा है हम सुझाते है अब दूसरा क्या है इंडिया एक largest consumer है primary energy के इस region में देखिए क्य में इंडिया ने काफी कुछ अपना अपने आपको बढ़ाया है energy regional energy cooperation में South Asia में और इसके वेज़े से क्या हुआ है एक अच्छा current complete process लिया है multiple cross border energy projects को इन्होंने काफी साथे multiple कई सारे cross border energy projects को यहाँ पे इसके लिए step उठाया है progress भी इसके अंदर काफी साथ देखने को मिली है कंट्री कंट्री के साथ मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूं तो सबसे पहले आपको बताओ मैं इंडिया का भूतान के साथ अगर मैं आपको समझाओ तो इंडिया यहां पे काफी अच्छा technical हो चाहिए financial assistance हो सब कुछ दी है ना technologically हमने उनको मदद करी है यहां पे financially हम इंडिया को देता है एक हजार से बारा सो मीगावार्ट तक तो पहला एवर सबसे पहला जो clean development mechanism जो है था उसने काफी कुछ जो है benefit करा और यह इंडिया भूतान हाइड्रो ट्रेड के अंदर देखने को मिला से 2010 में तो यह कुछ हमारे है भूतान के साथ में रिष्टा उसक इंडिया का बांगलदेश में अगर मैं आपको बताऊं तो हम लोगों ने क्या कर रहा था एक Memorandum of Understanding जिसे हम लोग MOU कहते है उसको sign करा गया था इसके अंदर क्या था कि 100 Megawatt के पावर जो है वो बूतान को सारी यह पावर को जो है वो एक्सपोर्ट करी पावर विल एक्स रहीन है तो चार तरह के फोर हाइड्रो एलेक्ट्रिक सकीश को जो है वह यहां पे एड्रीगेट जो चार तरह की जो है वह है जिसकी जो है इंस्टाॉल क्किक करीब 50 मेगावाट है इसको इंप्लिमेंट करा गया है नेपाल के अंदर और इसमें हम ने भारत ने कावी करा जाएगा on the Arun river clear है उसके लाद हम देखे LNG की बात करते हैं तो देखे एक बड़े लेवल पे LNG फैसिलिटी जो की बे ऑफ बेंगॉल में बेंगॉल की कोस्ट पे होगी तीक है यह भी चल रही है इसमें आपके पार्टनर आपके इंडिया होंगे साथ में बांगलादेश होगा और हो सकता है कि नेपाल भी हो और एक नया LNG टर्मिनल जो है हल्दिया और धाम्रा से जो है वो डबलब किया जा रहा है एल एंजी का फूर्फ फॉर्म बच्चे होता है लिक्विफाइड नाचरल गया तो यह मतलेगा लेंजी आकित पार क्या आगया अरे थोड़ा सा ना यह साउथ एशिया रीजन है इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं तो साउथ एशिया ठीके एक सब रीजन हो गया एशिया का ऐसिया काफी बड़ा है मैं तेखा होगा उसके एंदर अवाला इधर पार्टा रहता है उसन इसनल eसा ऑ ले लिए और आपका गंगा इंदस वैली के बीच में एक नेपाल है दूसरी बांगलादेश है फिर आती है बूटान फिर आती है इंडिया फिर दुर अफगानिस्तान मैनमार मालदीव सौर्पाकिस्तान तो यह सारा कुछ जो है सारी कंट्रीज आती है इस रीजन में हमारे अब दिखें इसमें काफी जाधा पॉपलेशन है वन यूएस की इनर्जी इंफर्मेशन एड्मिस्ट्रेशन के हिसाब से उसके उनके अनसार से जो रीजन का प्राइमरी इनर्जी कंजम्शन है यह 58 परसेंट से बढ़ा है बिट्वीन 1991 तो 2000 और यह माना जा रहा है कि करीब 40 परसेंट से और बढ़ने वाला है अगले 30 सालों मे तो आप समझ जाए ना कितने तेजी से बढ़ रहा है और अगर इतना कुछ यहां पर हमें जो प्रजेक्टिट डिमांड है जो आने आगर समय में हमें पता है कि डिमांड और बढ़ेंगी अगर से पूरा करना है तो अकेले दम पे कुछ नहीं होगा इसमें नाशनल इंटर अब कुछ एक चाल टोर दिया है समझा देती हूं वैसे कुछ है नहीं आपको पता ही होगा लेकिन तब भी मल्टी लेटर इनर्जी कॉपरेशन साओ तेशिया में कुछ ऐसे हमने बना रखे हैं वह कौन-कौन से है सार को तो बड़ा अच्छा सुना होगा ना सार के बारे म जौइन किया था और कैसे एनर्जी की फीट में कैसे काम करते है सारक नेर्जी सेक्टर 2006 में इसलामबाद में आप इनुने काम किया था लेके इनर्जी के कोपरेशन उसके बाद आते है से सासिक के 2001 की है इसमें आपके बंगलदेश- भूतान- इंडिया- नेपाल- माल्थी महनमार और शीलंका आते हैं और इन्होंने रीजनल कोपरेशन एनर्जी अलोंग विट ट्रांस्पोर और ट्रेड फैसिलिटेशन में दिखाया था अपना कोपरेशन और इसके बहुत ही फेमस है बिंस्टेक जो आज के बहुत जादा फीमस भी हो गई है अभी देखा था वर् बिंस्टेक इनर्जी मिनिस्टर्स कांफरेंस भी हो थी और 2005 में ताकि एक बिंस्टेक इनर्जी क्लीन सेंटर इंडिया के अंदर सेटब करा जा सके तो यह सब कुछ नॉम्मल सी बाते हैं जो कि मैंने आपको इसके इंदर बता दी अब हम यहां पर जानेंगे कि मेजर अप अब हमारे भारत के लिए क्या क्या अपॉर्चुन्टी से कौन कौन सी अपॉर्चुन्टी से समझते हैं तो पहला देखते हैं तो वाटर मैंजम्ट क्या है अभी कि अगर हम बात करें तो नेपाल का जो हैड्रो पावर पोटेंशल है यह 60 गीगावाट का है ठीक है इसमें सिर्फ और सिर्फ यह लोग दो ही पर्स भी यूज़ करते हैं अगर हम यहां पर मिल के साथ अच्छे से डवलप्मेंट करें डाम्स होगे रहा है के में स्टोरिज करते तो इससे क्या होगा कि नेपाल की जो इलेक्टरिस्टी सप्लाय है वो और बढ़ जाएगी अब नेप प्रोटिंग कंट्री बन जाएंगा और हर दरे से इसको फायदा वी दे ग़ए मरिकिंडिया के पास हैं यहां पे चीजे कम अब नेपाल कि पास चीजे जाधा तो अगर नेपाल इंडिया चीजे जाधा राएग रहेंगेजा gyms परदे यहां पर डिहां प stories तो कोसी रिवर पे रहेंगे इससे हाइड्रो पावर को जनरेट करा जाएगा और इससे क्या होगा जो भी फ्लड्स आते हैं आप जाने रहें इतना बिहार के रीजिन में बड़ा ही धमाकर करके चली जाती है कोसी प्योंकि भई इसका रीजियर रिजियर कोर्स बाहर बावर क्या है कि सेडिमेंट्स लाती है बार बर जब कोर्स बदलता है किसी भी रिवर का तो इससे क्या होता है कि फ्लड्स आने के चांसे बढ़ते हैं तो इसलिए वह सौरो बिहार भी के लाती है कोशन अगर आता है कभी छोटे मोट एक्जाम में तो बता दीजेगा तो इससे क् इन्लैंड नाविगेशन चैनल हम बढ़िया कर सकते कैसे डारेक्ट सीपोर्ट कनेक्टिविटी दे सकते हैं नेपाल से कॉलकता तक की और यहां पर जो है ऐसा कर सकते हैं दोनों कंट्रीज में आराम से चीलो के काम हो जाएगा आप दूसरी बात क्या हो सकती है दूसरी यहां प्राइमरी इनर्जी प्रोफाइल में नाशनल गेस का शेयर अभी यहां पर 6 परसेंट है अब हमें बढ़ा कि इसको 15 परसेंट कर देना चाहिए तो एक ट्राइलेटरल पार्टनर्शिप किसके बीच में होगी एक बांगलादेश होगा एक इंडिया होगा और नेपाल इससे क्या होगा कि जो कमी है आपकी आपकी जो इनर्जी और सबको सारी कंड्री से को मिल जाएगी और इस से एकनामिक वायबिल्टी इन सारे इंवेस्मेंट्स हो गयारा की भी यहां पर बढ़ेंगी और साथ यहां पर रिजन जो है वो नेट जीरो फात्फे की तरह भी ब कि चीज़े और एक दूसे की बिद्द होने लग जाएगी तो जो उनके पास रहे हुआ है उनके पास रहे है पैसा भी आरहा है सब कुछ आ रहा है उसकी पाग इंडिया के लिए एक पार्चुनटी क्या है कि यहां पर इन्हांसिंग दे शेर अपर रेन्विबल इलेक्रिस पूरा पूरा फॉसल फ्यूल करता है अभी क्या कर सकता है अभी यह सोज रहा है है कि हम क्या करेंगे प्लान करेंगे कि भया हम हंड्रेट पर्सेंट इलेक्टिसिटी जो है वो रिनेवल्स इनर्जी के थुरू अब अपने जो है वो जन्रेट कर ले और यह मानता है दोजर पचास तक हमें ऐसा करना पड़ेगा तो इसकी रही क्या होगा इससे हमारे को काफ है वह प्लीमेंट होगी इंडिया इंड्या फावर या में मिल जाएगी यह में पाइदा हो सकता है अगर हम इस तरीके से काम करें क्या है अभी हम आगे बढ़ते हैं और जानेंगे कि existing gaps क्या है साउथ इस्या के इनर्जी को परेशन में अभी क्या कमी है जैक्र अब ही बघुछ यह मारे हाँ जाहे हो, का यह लोग केका इसे आप फ्यूचर के लिए यूचर के लिए लीकिन हमारे इन पार्शनोंसरी भीया। यहां इसंगाव बऺीदा पुल Pump, फ्यूचर दूधर बट यहsinमे के लिए फ्यूचर हो सकता है। हो रहे हैं हट रहे हैं यह पर प्लूशन पैदा करता है इसके नेगटिफ इंपक्त हो सकते सोसाइटी के ऊपर क्यों आप माइनिंग वगेरा को लेकर समझ रहे हैं तो होना ना होना बिल्कुल एक तरीके से विकारी है अभी के लिए और दूसरी तरह देखें तो ग्यास कंप बढ़ाना है तो इसमें क्या होता है कि हमें यहां पर इनर्जी सेक्योर्टी रीजन में बढ़ाने के लिए बहुत बढ़ा चालेंज है विकि इसके लिए अच्छा इंफ्रस्टेक्ट्चर भी डवलब करना पड़ेगा ना बढ़ेगा तो एक मेजर रिजन यह है इसके लि में स्टेट को ध्यान में रखें यहां पर यह अप्रोच अपना जाती है मतलब गोर्वर्मेंट तो गोर्मेंट वाले हिसाब कि दर आता है अगर प्राइवट सेक्टर को लाओगे तो पैसे चल्दी आ जाएगा तो यह एक दिक्कत है यहां पर तीसरा दिक्कत हमारी पस य अगर बात करें दिक्ता है इसे अगर में ऑधर नेपाल के बात करें तो फ्राइडर पर यहां पे प्लाइक तो एक सिंग फ्यूल पर पूरी तरह से रिलाय कर जाओंगे तो क्या होगा यहां पर दिख्कत आएंगी वह खतम हुझाएक तो मार्क िख्कत आएग आएगी टे तो अगर आप बदल बदल के खाना खाऊगे आज इसका प्रेकफस्स कर लोगे तो आप तीनों को लॉज भी अलग अलग चीजों को भी ऊसक्ता है अगर आप सिर्फ पोह के पिछे पड़्जा मेरे उच पूहें खाऊंगा तो पोह बहुत ली खतम हो जाएगा तो ये एक कितनी आफत जला देने वाली सोले जी हम लेवल है बड़ लेकिन इसको एफिशेंटली टाब ही नहीं करा जा रहा है इस पर कोई ध्यारी नहीं दे रहा है अफगानिस्तान अगर एक्सांपल की तौर बता है तो इनके पास भी अच्छी खासी रिन्यूबल रिसोर्स है और मसा आ जाए तो यह बात है उसके अतिकत की है कि में सो प्लॉग्रेस अन रीजनल मल्टी लेटर प्रोजेक्ट अब देखिए इतना अच्छी नेगोसेशन हुए इतने अच्छे यहां पर बात चीत हुई लेकिन इसके बावचूद भी कोई भी अच्छा यहां पर प्रोजे यहां पर देखे और बी चीज़े हैं जैसे पॉलिटिकल डिफरेंस देखने को मिलता है सार्क के मेंबर कंप्रीस के बीच में सार्क तरीके से बिल्कुली ठंडे बस्ते में चला गया है यह बिकॉस ऑफ पाकिस्तान और इंडिया के रिवेल्री उसको लेके यह बहुत बड पाकिस्तान से आपका पाकिस्तान उसके बाद फिर यहां पर इंडिया के नदर आएगी समझ है प्रोजेक्ट माना गया था कि 2019 तक कंप्रीट हो जाएगा बट कंस्ट्रक्शन जो पाइप्लाइन का है लेकिन अभी तक स्टार्ट भी नहीं हुआ है कि 2019 तक कंप्रीट हो जा पाकिस्तान से होकर आएगा तो भी मताइज तो खाई जाएगा उसकी बाद एक है बांगलदेश भूटान इंडिया नेपाल बीवी आई एंड जॉइंट वर्किंग ग्रॉप्स तो यह क्या है इनका एम यह है कि हम एक साथ मिलके कोशिश करेंगे कि हम हाइट्रो इलेक्ट इसलिए यहां पर अभी तब अभी तक हम बताएं तो अभी तक यहां पर चार मीटिंग्स हो चुकी है इन जॉइन वर्किंग ग्रॉप पे वीच में लेकिन हाइट्रो पावर के इशू वगरा को लेके बात हुई है और वाटर रिसोर्स को लेके काफी डिसकस करा गया है इ अब हम यहां पर बात करने जा रहे हैं आखरी कंक्लूजन के कंक्लूजन में बस यही कहना चाहूंगी कि साउट एश्या का जो यह साउथ एश्या की जो नेशन है इन्हें यहां पर देखना होगा कम्परेटिव एडवाज़ से देखना होगा कि हमारे पास क्या है आपके पास क्या है हम किसी में अच्छ है आप किसी में अच्छ हैं ठीकिया अलग-अलग energy sectors हमें यहां पे देखना होगा और उसके साथ हमें यहां पे एक साथ काम करना होगा ट्रेड लिंक्स में, ऐसे खाली बाते करने से कुछ नहीं होगा, और इंडिया यहां पर बड़ी कंट्री है, लीट कर सकता है, फाइनसिंग के फीर्ड में भी, अच्छा खासा टेकनिकल रेगलेशन भी, उसके साथ प्रोफेशनल नेटवर्क भी यहा अलग अलग जिगा काम हो सकता है, और इससे आसपासी कंट्री यहां पर उनके पास डिमांड पूरी होगी, तो पीस और डेवलेप्मेंट का यहां पर मोहार भी बनेगा, तो यह यहां पर होता है हमारा कम्लीट, अब नेक्स उसमें मिलते हैं, नेक्स पार में आया हो कम्लीट करेंगे, तब तक के लिए, if you like the video, please like the video, share it with your friends, subscribe your channel सिर्फाइस, and if you want to follow me on any of the social media platform, just follow the link giving in the description box, if you want to watch these videos on Facebook, just like the page सिर्फाइस and watch these videos there also, along with this, if you want to join my membership, just press the join button and enjoy the various books, thank you so much for discussion, have wonderful day, take care.